पहले आप बैठ गए, सीधे बैठे हैं और अपने अंदर श्वास भरिए। नाक के द्वारा सर्वश्रेष्ठ है। इस तरह और रोक लीजिए। गुरुमंत्र का जाप अंदर ही अंदर कीजिए और करते करते आप श्वास को छोड़ते जाइए। अंदर से श्वास चलता जाए, छोड़ते जाइए और फिर लास्ट में पूरा श्वास अंदर से निकाल दीजिए, विदाउट एयर, बिना प्राणवायु के। लेकिन ध्यान रहे, जब श्वास अंदर नहीं है, गुरुमंत्र का जाप यानी ध्यान से रुकना नहीं है। गुरुमंत्र का जाप लगातार होता रहना चाहिए। आपको करके दिखाते हैं पूरा ये तरीका जिसे एक श्वास प्राणायाम का कहा जाता है। पहले श्वास अंदर भरा, होल्ड, छोड़ते जाना है, अंदर श्वास नहीं, बिना श्वास के रुकना है, और फिर श्वास अंदर भरना है। तो ये एक श्वास हुआ कि बिना श्वास के रुकना तक। ऐसा अगर आप करते हैं तो क्या होता है? हमने छह करोड़ लोगों में ऐसा अजमा के देखा, नशा छूट जाता है। ऐसे ऐसे प्लेयर जो आज देश का नाम रोशन कर रहे हैं, उन्होंने ऐसा करके देखा, चाहे वो क्रिकेट हो, मुक्केबाजी हो, या स्विमिंग हो, वॉलीबॉल, जूडो, योगा। वहां की लड़कियां पांच बार योगा वर्ल्ड कप में लगभग 30-35 गोल्ड मेडल जीत के लाई हैं। और यही नहीं, थ्रोबॉल और इसी तरह रोलर स्केटिंग हॉकी चैंपियनशिप जीत के लाए हैं। ऐसे ऐसे लोगों पे आजमाया जिनको अस्थमा था, जो इनहेलर लिया करते थे, सिर्फ पंद्रह दिन ऐसा करने से उनका इनहेलर छूट गया। अगर आप स्टूडेंट हैं और आपकी मेमोरी पावर वीक है, यादाश्त शक्ति कमजोर है, तो आप गुरुमंत्र का जाप इस तरह से कीजिए, यानी गुरुमंत्र प्राणायाम के साथ करके देखिए। गेम के लिए तैयार होते हैं तो उस समय आप प्राणायाम के साथ ये भक्ति कीजिए, गुरुमंत्र का जाप कीजिए, सिर्फ 25 श्वास कम से कम, ज्यादा आप जितना मर्जी। तो आप जब श्वास नहीं लेते तो आपकी जो बॉडी है, आपका पूरा शरीर, आत्मा और जिंदगी जीने के लिए छटपटाती है। और शरीर जिंदगी हासिल करने के लिए जितना छटपटाता है उतना ही पावरफुल होता है। जितनी आत्मा व्याकुल होती है कि मुझे ऑक्सीजन मिले, उतनी ही उसमें आत्म शक्ति आती है। और हमने देखा है इसी आसन से बच्चे पढ़ने वाले सिर्फ पांच मिनट करें ऐसा, और जिन्होंने ऐसा करके देखा, आपको इस बार की बात बताते हैं 2017 की, दसवीं का या शायद प्लस टू का लड़कियों का रिजल्ट आया शास्त्राम जी गर्ल्स स्कूल सरसा का, और उसमें उनकी जितनी भी लड़कियां थी शायद डेढ़ सौ के करीब, सबकी सब मेरिट में आई हैं। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। हाथ कंगन को आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या। योगासन कोई आपसे पैसा नहीं लेते, धर्म जात मजहब नहीं छुड़वाते। आप जो भी आसन करेंगे आपका फायदा होगा, आपको शारीरिक धन मिलेगा और आपको आत्मिक शांति का धन मिलेगा। और अगर शरीर तंदुरुस्त है तो आपको बाहरी धन भी मिलेगा, क्योंकि जब इंसान तंदुरुस्त होता है, उसकी सोच तंदुरुस्त होती है, तो बिजनेस व्यापार में भी वो बहुत तरक्की करता है। तो इसलिए योगा अपनी जिंदगी में जरूर अपनाएं। जैसे जैसे आप योगा करते जाएंगे और योगा के साथ ध्यान में बैठना शुरू करेंगे, यकीन मानिए आपकी जिंदगी बदल जाएगी, आपकी बीमारियां खत्म हो जाएंगी और आपको तंदुरुस्ती ताजगी इतनी मिलेगी कि जिंदगी बाहर की तरह आप गुजारते जाएंगे।